राजनीति में निराशा के इस दौर में चुनावी नतीजे और चार राज्यों में भाजपा की वापसी राजनीति के नए दौर का संकेत कर रही है। भारतीय जनता पार्टी हिंदुत्ववादी राजनीति से भारत के प्रधानमंत्री तक पहुंची। बीजेपी सरकारों की लीडरशिप ने गुड गवर्नेंस और योजनाओं की डिलीवरी का काम ईमानदारी से अंजाम दिया, इससे उसे मतदाताओं का विश्वास हासिल हुआ है। देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश में बीजेपी सरकार द्वारा दोबारा सत्ता में वापसी से नया इतिहास बना है। ये सकारात्मक राजनीति का उदाहरण है। साथ ही इस उपलब्धि के पीछे मतदाताओं के सामने विकल्पहीनता भी एक कारण है। आम जनता राजनीति से निराश है। अगर ऐसा संभव हो सकता कि बिना मतदान के गुड गवर्नेंस मिल सके तो लोग राजनेताओं को नकार देते, लेकिन लोकतंत्र की मजबूरी है कि मतदान से जनप्रतिनिधि चुनना है, इसलिए घटते मतदान में भी बहुमत जीत जाता है। इंडियन पॉलिटिक्स में बदलाव का दौर चल रहा है। तुष्टिकरण की सियासत से ऊब चुके हिंदुस्तान में राजनीति का नया ट्रेंड शुरू हुआ है। मजबूत और विश्वसनीय नेतृत्व के साथ सुशासन और विकास के लिए ईमानदार प्रयासों की मतदाताओं को तलाश है। माफियावाद के सहारे परिवारवाद और सरकार के प्रभाव से भ्रष्टाचार की मलाई चाटने की राजनीति बेनकाब हो चुकी है। स्ट्रांग और निर्णायक लीडरशिप की ही पब्लिक में क्रेडिबिलिटी बची है। भारत की राजनीतिक आबोहवा भारतीय सभ्यता, संस्कृति, संस्कार के साथ समाधान की ओर बढ़ चली है। पांच में से चार राज्यों में भाजपा की विजय लीडरशिप में विश्वास, गरीबों के विकास, हिंदुत्व के उजास और मुस्लिम तुष्टिकरण में अविश्वास का नतीजा है। लॉ एंड ऑर्डर, माफिया पर बुलडोजर, महिलाओं के शक्तिशाली स्वर, हिंदुओं के धार्मिक स्थलों का अद्भुत विकास और विस्तार, मोदी और योगी के नेतृत्व में उपजे भरोसे से नए पॉलिटिकल कल्चर का जन्म हुआ है। भ्रष्टाचार आज आम लोगों के लिए बड़ा मुद्दा है। मोदी और योगी की इमेज ऑनेस्ट लीडर की है। दोनों नेताओं का कोई परिवारजन सक्रिय नहीं है। इसी से जनता में यह विश्वास मजबूत हुआ है कि दोनों नेता बेहद ईमानदारी से सरकार चला रहे हैं। दोनों नेताओं की इमेज का भरपूर लाभ इन चुनावों में बीजेपी को मिला।
उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में बीजेपी, सपा, बसपा और कांग्रेस के बीच मुकाबला था। ऐसा लगता है कि अखिलेश यादव की बैड परफॉर्मेंस को लोग भूल नहीं सके हैं। सपा सरकार के दौर की गुंडागर्दी और भ्रष्टाचार को याद कर फिर से वैसी परिस्थितियां निर्मित करने का मतदाता दुस्साहस नहीं कर सके। हालांकि अखिलेश यादव के नेतृत्व में सपा की सीटों की संख्या दो हज़ार सत्रह की तुलना में तीन गुना ज्यादा हो गई। उत्तर प्रदेश ऐसा राज्य है जहां सनातन धर्म और भारतीय संस्कृति की आत्मा बसती है। बीजेपी के कार्यों ने सनातन धर्मियों ने अयोध्या में राम मंदिर और काशी में विश्वनाथ कॉरिडोर के निर्माण से भाजपा ने सनातन धर्मियों में अपने प्रति विश्वास को मजबूत किया है। भाजपा के सरकारों में आने के पहले सनातन धर्म के धार्मिक स्थल उपेक्षा की स्थिति में थे। भाजपा ने हिंदुत्व के अपने बुनियादी आधार को मजबूत करने का सतत प्रयास किया। गुड गवर्नेंस और स्कीम्स की डिलीवरी को बिना किसी भेदभाव के अंजाम दिया गया। इसके कारण गरीबों को लाभ मिला और जातिवाद से ऊपर उठकर गरीबों का एक वर्ग भाजपा के साथ जुड़ गया, जिसका इन चुनावों में पार्टी ने लाभ लिया है। बीजेपी के नेतृत्व में यूपी आज गुड गवर्नेंस और माफिया मुक्त शासन का हिंदुत्व मॉडल बनकर उभरा है। किसान आंदोलन से बीजेपी को कोई नुकसान नहीं हुआ, क्योंकि ये आंदोलन धीरे धीरे किसानों के मुद्दे से हटकर बीजेपी के खुले विरोध के रूप में स्थापित हो गया था। आम किसानों ने आंदोलन के नाम पर बीजेपी के विरोध को स्वीकार नहीं किया। लॉ एंड ऑर्डर और राज्य की बेहतर व्यवस्थाओं ने आम लोगों को प्रभावित किया। योगी की स्ट्रांग लीडरशिप को पब्लिक ने पसंद किया। प्रधानमंत्री मोदी के करिश्माई नेतृत्व के मुकाबले में बीजेपी की राजनीति में कोई ऐसा लीडर आज की तारीख में नहीं है जिस पर पब्लिक विश्वास कर सके। जो भी विपक्षी नेता वर्तमान में सक्रिय हैं, उनकी निजी क्रेडिबिलिटी सवालों के घेरे में है। जाति और धर्म, खासकर मुस्लिम तुष्टिकरण और ध्रुवीकरण से भले ही कुछ सीटें हासिल कर ली जाएं, लेकिन इससे सरकारों का नेतृत्व मिलना कठिन है। पंजाब के परिणाम भी राजनीति में निराशावाद पर ही आधारित लगते हैं। कांग्रेस, शिरोमणि अकाली दल, जिन्होंने लंबे समय तक राज्य पर शासन किया, उनसे लोग निराश थे। भारतीय जनता पार्टी का वहां कोई आधार नहीं था। बीजेपी के लिए यह दूरगामी सोच का सब्जेक्ट है कि हिंदुओं का अभिन्न अंग सिख समुदाय पार्टी के साथ क्यों नहीं जुड़ सका है, जबकि यह समुदाय कांग्रेस के विरोध में माना जाता है। इसलिए विकल्प के रूप में Aam Aadmi Party को भरपूर समर्थन देकर सरकार बनाने का काम किया गया। मणिपुर और गोवा में भी बीजेपी ने अपनी सरकार वापस बनाने में सफलता हासिल कर ली है। सामान्यतः सरकारों के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी आम होती है, लेकिन भाजपा की सरकारें प्रो इनकम्बेंसी का सफल प्रयोग करती हैं। उत्तराखंड में भी बीजेपी बहुमत प्राप्त कर चुकी है। इस राज्य में हर पांच साल में सरकारें बदलती रही हैं, लेकिन पहली बार भाजपा ने दोबारा सरकार बनाने में कामयाबी हासिल की है। ये बात अलग है कि भाजपा के मुख्यमंत्री खुद चुनाव हार गए हैं। बीजेपी के लिए ये चुनाव खुशी के साथ आत्म अवलोकन का मौका दे रहे हैं। केवल प्रोपेगेंडा उपलब्धि नहीं दे सकता। पांच राज्यों के चुनाव परिणाम के संकेत दो हज़ार चौबीस में होने वाले लोकसभा चुनाव के लिए बहुत सकारात्मक हैं। मुस्लिमों के लिए भी ये चुनाव अलार्मिंग है, क्योंकि उनकी पूरी कोशिशों और ध्रुवीकरण के बाद भी उनकी समर्थक पार्टी सत्ता तक नहीं पहुंच सकी है। अब बीजेपी को मुस्लिम कंसोलिडेशन के लिए राष्ट्रहित में प्रयास करने चाहिए और मुस्लिम समुदाय को भी राजनीतिक छुआछूत की भावना से ऊपर उठकर काम करने की जरूरत है। उत्तर प्रदेश में दो हज़ार सत्रह की तुलना में बीजेपी की सीटें कम हो गई हैं। महंगाई, बेरोजगारी का मुद्दा अभी भी लोगों के जहन में है। चुनाव में जीत से ये मुद्दे खत्म नहीं हो गए हैं। बीजेपी सरकारों को महंगाई और बेरोजगारी पर नियंत्रण के उपाय करने होंगे। दिखावे से ज्यादा वास्तविकता पर सरकारों को काम करने की जरूरत है। केवल प्रोपेगेंडा उपलब्धि नहीं दे सकता। सरयूसुत मिश्रा, news puran.
आप देखते रहिए news puran.